Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं boat neck kurti. Boat neck kurti बहुत easy होती है बनाने में। तो चलिए अभी उसकी cutting स्टार्ट करते हैं। देखिए ऊपर से आप कपड़े को थोड़ा सा निशान लगा के बराबर निकाल लीजिए। उसके बाद मैं यहाँ पे लेंथ ले रही हूँ 42 इंच। मुझे यहाँ पे अपनी 40 इंच रेडी चाहिए, तो मैं 42 इंच जो है वो कुर्ती की लेंथ ले रही हूँ। तो जैसे आप boat neck kurti बना रहे हो तो उसके लिए आपको शोल्डर जो है वो पूरा लेना होता है, जितना आपका मेजरमेंट है। तो यहाँ पे साढ़े सात इंच मेरा जो है शोल्डर का मेजरमेंट है, तो शोल्डर में साढ़े सात इंच ले रही हूँ। और साढ़े सात इंच ही मैं यहाँ पे ले रही हूँ हमारा आर्म होल। आर्म होल और शोल्डर का जो मेजरमेंट होता है वो बराबर होता है। तो साढ़े सात इंच मैंने शोल्डर लिया है, साढ़े सात इंच ही मैं आर्म होल ले रही हूँ। अब यहाँ पे फिटिंग है मेरी दस इंच और दस इंच पे मार्क करने के बाद दो इंच हम एक्स्ट्रा जो मार्जिन होता है वो दे देंगे इस तरह से। उसके बाद इनको मिला देंगे और थोड़ा सा ऊपर की ओर निशान लगा के इसको एक राउंड शेप दे देंगे आर्म होल का इस तरह से। अब इसके बाद अब हम लगाएंगे कमर का निशान। तो कमर के निशान के लिए आपको यहाँ पे जो ऊपर का मेजरमेंट है यहाँ से सात इंच पे मार्क करना होता है। तो कमर का मेजरमेंट आ रहा है मेरा यहाँ पे साढ़े नौ इंच, तो मैं यहाँ पे साढ़े नौ इंच पे मार्क कर दूंगी और उसके बाद मैं दो इंच एक्स्ट्रा लेके साढ़े ग्यारह इंच पे यहाँ पे मार्क कर दूंगी। उसके बाद हम हिप का निशान लगाएंगे तेरह इंच पे। जो हमारा सीने का मेजरमेंट होता है वहीं से हमको सारे मेजरमेंट लेने होते हैं। तो कमर का हम लेंगे सात इंच पे सीने से और जो हिप का है वो लेंगे हम तेरह इंच पे। तो हिप मेरी है दस इंच और दो इंच एक्स्ट्रा बारह इंच पे यहाँ भी मैंने मार्क कर दिया है। अब जो एक्स्ट्रा मार्जिन वाले निशान हैं पहले हम उनको आपस में मिला देंगे और उसके बाद जो फिटिंग के निशान हैं उनको हम आपस में मिला देंगे। तो इस तरह से ये हमारा ऊपर का जो मार्किंग हो गया है। अभी यहाँ पे हमने कमर पे लिया, सॉरी हिप पे लिया है हमने बारह इंच, तो सीधा इसको नीचे की ओर ले जाएंगे और यहाँ पर हम ले लेंगे तेरह इंच, मतलब आधा आधा इंच दोनों साइडों से यहाँ पे एक्स्ट्रा रखना होता है ऊपर से। तो ऊपर हमारा जो हिप है वो आ रहा है बारह इंच और नीचे जो हमने निशान लगाया है वो लगाया है तेरह इंच पे। तो अब इन दोनों निशान को हम आपस में जोड़ देंगे और इस तरह से ये नीचे की ओर हमारी पूरी मार्किंग हो गई है। अब हम बोट नेक की cutting करेंगे। तो बोट नेक के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपने चौड़ाई रखनी है चार इंच। बोट नेक की चौड़ाई आप चार या फिर पाँच भी रख सकते हैं, बट चार जो है वो एकदम सही रहता है। तो अब इसके बाद हम इसकी लेंथ ले लेंगे, तो वो मैं ले रही हूँ चार इंच। ये फ्रंट नेक की cutting कर रही हूँ मैं। फ्रंट में मैं चार इंच चौड़ाई और चार इंच ही डीपनेस ले रही हूँ। तो इसका इस तरह से हम पूरा जोड़ देंगे आपस में और इसको बोट नेक की शेप दे देंगे। तो हल्का सा आपने मतलब बोट नेक का शेप देना होता है, इस तरह से राउंड कर देना है इसको साइड से इस तरह से। तो ये बन गया हमारा बोट नेक। फ्रंट नेक में मैंने चार चार इंच लिया है, दोनों डीप भी और चौड़ाई भी। अब यहाँ से हम एक इंच डीप करेंगे, शोल्डर जो है उसको हम एक इंच डीप करेंगे गले की तरफ, देखिए इस तरह से। अब इसके बाद हम कर लेंगे इसकी cutting. तो ये सिर्फ मैं जो फ्रंट पार्ट है कुर्ती का उसकी cutting कर रही हूँ, बैक पार्ट कुर्ती का मैं बाद में कट करूंगी, पहले मैं फ्रंट पार्ट को कट कर लूंगी।
तो ये हमारी जो है पूरी cutting इसकी हो गई है बोट नेक की। बिल्कुल सिंपल होता है boat neck kurti बनाना, बस ये फ्रंट पार्ट की हमारी cutting हो गई है। अब हमने जो बाकी का कपड़ा है उसको फिर से इस तरह से डबल लेयर में अरेंज कर लेना है और जो फ्रंट पार्ट हमने कट किया है उसको हम उस कपड़े के ऊपर सीधे सीधे रख देंगे और कुछ नहीं करना है, सेम वैसे ही मार्किंग करके उसको कट करना है। तो गले की तरफ पे मैंने मार्किंग नहीं की है अभी, उसकी मैं बाद में करूंगी। पहले जैसे जैसा मैंने इसको मार्क किया है उस मार्किंग पे इसको मैं पूरा कट कर दूंगी। फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट में बराबर बराबर cutting होती है, बस आर्म होल में थोड़ा सा डीपनेस देना होता है फ्रंट पार्ट को और साथ में बैक नेक और फ्रंट नेक में थोड़ा सा डिफरेंस रहता है बोट नेक में। और अब हमने क्या करना है, देखिए चौड़ाई तो चार इंच ही रखनी है बैक नेक की भी, तो चौड़ाई हम यहाँ पे निशान लगा के फ्रंट पल्ले को हटा देंगे। ये देखिए ये आ जाएगी हमारी चार इंच चौड़ाई। तो इसको अब हम फ्रंट पल्ले को हटा देंगे। और अब हमने कितनी डीपनेस रखनी है, बैक नेक की मैं यहाँ पे तीन इंच रख रही हूँ, आप चार इंच भी रख सकते हैं, मैं तीन इंच यहाँ पे रख रही हूँ, तीन या फिर चार इंच आप रख सकते हैं। तो बस तीन इंच पे मार्क करके मैं इसको आगे की ओर मिला दूंगी और इसको भी एक राउंड सा शेप दे दूंगी, जैसे मैंने फ्रंट नेक को दिया है वैसे ही। बस मैंने एक इंच यहाँ पे कम रखा है बैक नेक को, आप चाहें तो चार इंच भी रख सकते हैं। तो बस इस तरह से मैंने इसको मिला दिया है। अब इसको भी हम कट कर लेंगे। अब हम जो बैक पल्ला है इसको हटा देंगे क्योंकि हमने इसमें और कोई cutting नहीं करनी है, बस इसकी पूरी cutting खत्म हो गई है। अब जो फ्रंट पल्ला है उसको ओपन कर लेंगे और इसके हमने जो आर्म होल है ना इसमें थोड़ा सा डीपनेस देना होता है। तो अब हम आर्म होल में आधे आधे इंच का जो है वो डीपनेस दे देंगे। ये देखिए यहाँ पे साढ़े सात इंच पे मैं मार्क करूंगी इस तरह से, और इसको मैं साढ़े सात साढ़े सात मतलब हाफ हाफ इंच आप अंदर की ओर करके उसको एक मार्क कर दें इस तरह से, और फिर उसके बाद इसको कट कर लें इस तरह से। बस ये जो फ्रंट पल्ला है उसमें हमने आधा आधा इंच अंदर की ओर मार्क करके एक डीपनेस देनी है। शोल्डर पे बिल्कुल नहीं देनी है, बिल्कुल जब नीचे आ जाओगे सेंटर में वहां आपने डीपनेस देनी है। शोल्डर पे डीपनेस नहीं, शोल्डर जो फ्रंट पल्ले का और बैक पल्ले का बराबर होना चाहिए। तो बस इस तरह से ये हमारे boat neck kurti की cutting हुई है। तो चलिए अभी हम इसकी स्लीव्स की cutting कर लेते हैं। फ्रंट और बैक पल्ला मेरा दोनों कट गए हैं यहाँ पे। तो बाकी का जो कपड़ा है देखिए उसको मैंने यहाँ पे चार लेयर में रख दिया है, मतलब डबल करके उसको फिर से फोल्ड किया है मैंने। तो 16 इंच मेरी यहाँ पे लेंथ आ रही है, जितना कपड़ा बचा है वो सारा फोल्ड किया है मैंने। तो 16 इंच मैं इसको पूरा ही कट कर दूंगी और इस तरह से ये मैंने पूरा फोल्ड किया है। और यहाँ पे चौड़ाई आ रही है इसकी मेरी दस, साढ़े दस इंच के करीब करीब आ रही है इस तरह से, और लेंथ आ रही है सोलह इंच के करीब। तो आगे पीछे दोनों साइडों पे कपड़ा देख के उसके बाद बराबर कट करना चाहिए। तो ये देखिए साढ़े दस इंच आ रहा है, तो मैं इसको हाफ हाफ के करीब करीब ना साढ़े पाँच के करीब सेंटर में एक निशान लगा दूंगी और आगे की ओर मैं यहाँ पे तीन इंच पे निशान लगाऊंगी, आगे की ओर थ्री इंच पे।
इस तरह से, और सेंटर वाला एक निशान। अब जो आगे की ओर हमने निशान लगाया है ना, उसको और सेंटर वाले पॉइंट को हमने इस तरह से कुछ डीपनेस देनी होती है। ये देखिए इस तरह से हल्के हल्के हाथों से थोड़ा सा नीचे से घुमा के आगे की ओर मिला देंगे। तो बस यहाँ से ये मेरा ये जो मार्किंग इसकी हो गई है। अब हम इसकी देख देंगे फिटिंग क्या है। तो मेरी यहाँ पे फिटिंग साढ़े पाँच इंच आ रही है, तो मैं थोड़ा सा इसका एक्स्ट्रा दे दूंगी, जैसे साढ़े सात इंच के करीब। लेकिन अभी मैं इसको पूरा फुल रखूंगी क्योंकि मुझे लग रहा है कि अगर मुझे जो भी डिज़ाइन अच्छा लगेगा वो मैं बनाऊंगी। बट नॉर्मल जो स्लीव्स की cutting है वो इस तरह से होती है। साढ़े पाँच इंच मैंने मेरी फिटिंग है और साढ़े सात इंच पे मैंने इसको मार्क किया है एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ। तो ये हमारी जो नॉर्मल स्लीव्स कट होती हैं इस तरह से हम उनको कट करते हैं। तो बस ये मार्किंग मेरी पूरी हो गई है, इसको अब मैं कट कर लूँगी। तो जो आपके वाली साइड है, जो कैमरे वाली साइड है वो है बंद साइड, और जिधर से मैं कट कट कर रही हूँ वो है ओपन साइड। तो हमेशा ओपन साइड अपनी साइड रखें और जो दूसरी साइड है क्लोज साइड वो दूसरी साइड पे रखें। तो लीजिए इस तरह से ये मैंने कट किया है। और अभी मैं इसको नीचे से ना पूरा cutting नहीं करूंगी क्योंकि मुझे लग रहा है कि अगर मुझे कोई और शेप अच्छी लगेगी तो मैं उस तरह से बना दूंगी। बट नॉर्मल स्लीव्स मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरह से नॉर्मल स्लीव्स की cutting होती है। तो अगर आप चाहते हैं कि अम्ब्रेला शेप में बनाना स्लीव्स, तो उसके लिए आप जैसे हाफ तक ले आएं कट करके और फिर उसके बाद आगे से पूरा बाहर की ओर ले जाएं। ये देखिए इस तरह से बाहर की ओर। तो इस तरह से आप अम्ब्रेला शेप में भी बना सकते हैं, फिटिंग में भी बना सकते हैं। अम्ब्रेला शेप में बस आपने हाफ जो स्लीव्स हैं वहां तक आपने सीधे सीधे लाना है, उसके बाद आपने बाहर की ओर निकाल देना है। तो अम्ब्रेला शेप इस तरह से कट होती है। सिंपल स्लीव्स जो है वो दूसरी तरह से कट होती हैं। तो मैं इसकी बाद में देखूंगी कि मुझे अम्ब्रेला शेप में बनाना है या फिर इसको फिटिंग में बनाना है, तो मैं उसी तरीके से इसको बना लूंगी। तो ये देखिए यहाँ पे अगर आप फिटिंग में बनाएंगे तो सात इंच, अगर आप अम्ब्रेला में बनाएंगे तो दस इंच रख लेंगे। तो बस अब जो ये देखिए मेरे पास नहीं छोटा सा पीस बचा है, इसमें ये कुछ डिज़ाइन है छोटे छोटे। आप चाहें तो अगर आपके dress में इस तरह के डिज़ाइन हो तो उसको आप स्लीव्स के आगे भी अटैच कर सकते हैं पट्टी बना के। तो बस इस तरह से ये मेरी पूरी cutting हो गई है। अभी फ्रेंड्स मैं जा रही हूँ यहाँ पे लाइनिंग की cutting करने के लिए, जो अंदर से मुझे लाइनिंग लगानी है कपड़े में, शर्ट में। तो बस अब मैं उसकी cutting करूंगी। तो कुछ नहीं करना है, उसको फोर लेयर में आपने कर लेना है और उसके बाद ऊपर अपना जो कुर्ती आपने कट की है उसको रख के बराबर बराबर आपने वैसे ही मार्क करके कट कर लेना है। बस गले की cutting नहीं करनी है, उसको आप बाद में स्टिच करके कट करें। तो मैंने यहाँ पे दो मीटर लाइनिंग ली थी। दो मीटर लाइनिंग जितनी भी लेंथ में कुर्ती की आती है उतनी ही रख के मैं उसको एज it is जैसे भी मैंने शर्ट कट की है वैसे ही मैं इसको मार्क करके तो कट कर लूंगी। बस जो नेक वाली साइड है उसको हम कट नहीं करेंगे, उसको बाद में शर्ट के साथ स्टिच करने के बाद ही हम इसको कट करेंगे। तो चलिए ये मेरी इसको भी मार्किंग मैंने कर दी है, तो अब मैं इसकी cutting भी कर रही हूँ साथ में। तो यहाँ पे दो मीटर जो है लाइनिंग का कपड़ा लिया था मैंने, तो दो मीटर लाइनिंग के कपड़े में आपको आराम से ये शर्ट के अंदर से दोनों आगे पीछे वाले पल्ले में आ जाएगा। स्लीव्स के लिए नहीं बचेगा, अगर आपको स्लीव्स में भी लगाना है तो थोड़ा सा लाइनिंग का कपड़ा ज़्यादा लीजिए। तो बस इस तरह से ये देखिए लाइनिंग का कपड़ा मेरा यहाँ पे कट हो गया है।
तो अब हम जा रहे हैं स्टिच करने के लिए शर्ट। तो किस तरह से स्टिच करेंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे ये फ्रंट पल्ला है मेरा कुर्ती का, इसके नीचे मैं लाइनिंग का कपड़ा रख रही हूँ जो मैंने कट किया है अभी, और बस इनको एक दूसरे के साथ मुझे पूरा सिलाई कर लेना है। फ्रंट पल्ले में भी आपने ऐसे ही करना है और बैक पल्ले में भी ऐसे ही करना है, पूरा एज it is जैसे ये है इनको पूरा स्टिच कर लेना है एक दूसरे के साथ। तो स्टिच करने के बाद जितना भी देखिए यहाँ पे अब ये नेक के जो कपड़े को आपने कट करना है, इससे पहले जो नेक का लाइनिंग का कपड़ा है वो आपने कट नहीं करना है। तो बस इसी तरह से सेम जैसे मैंने फ्रंट पार्ट किया है ऐसे ही आपने बैक पार्ट को भी इस तरह अटैच करके और कट कर लेना है। तो लीजिए ये देखिए मेरा फ्रंट और बैक पार्ट दोनों रेडी हो गए हैं। अब मैंने यहाँ पे उरेब में कप, कपड़ा कट किया है, छोटी छोटी सी पट्टियाँ कट की हैं उरेब में कपड़े में। तो इस तरह से आपने कपड़ा ले लेना है और ये फ्रंट नेक और बैक नेक में दोनों में इस तरह से अटैच कर लेना है। तो ये हम पट्टियाँ अटैच करके अंदर की ओर फोल्ड कर देंगे नेक में। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये मैंने दोनों में जो है कपड़ा अटैच कर लिया है। तो बस इसको अंदर से छोटे छोटे से कट कर लेने हैं आपने अंदर की ओर और इस तरह से इसको फोल्ड कर देना है। ये देखिए छोटा छोटा सा हम इसको फोल्ड करेंगे। आप चाहें तो इसको सिलाई कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे तरपाई करने वाली हूँ तो मैं तरपाई बाद में करूँगी, पहले मैं इसको पूरा सील लूँगी कुर्ते को। तो दोनों नेक पे मैंने देखिए फ्रंट नेक बैक नेक दोनों पे यहाँ पे ये उरेब में पट्टियाँ जो है इनको अटैच कर लिया है। अब हम इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे, सीधी साइड अंदर की ओर, उल्टी साइड बाहर की ओर, और बस इनके शोल्डर जो है उन दोनों को हम आपस में अटैच कर लेंगे। तो शोल्डर अटैच करने का मैं आपको यहाँ पे एक तरीका बता रही हूँ जो बहुत ही ईजी तरीका है और उससे शोल्डर की फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो ये है फ्रेंड्स फ्रंट पल्ला और बैक पल्ला। तो फ्रंट पल्ले को हमने अंदर की ओर फोल्ड करना है पहले। ये देखिए इस तरह से अंदर की ओर हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। बस जैसे हम तरपाई करते हैं उस तरह से फोल्ड करना है। अब जो बैक पल्ले की सिलाई आ रही है ना, इस तरह से उसके ऊपर रखेंगे हम, बिल्कुल सिलाई सिलाई के बराबर में आनी चाहिए। और जो बैक पल्ले का कपड़ा है उसको फ्रंट पल्ले के ऊपर ला के फिर फोल्ड करेंगे। बस इसके ऊपर हमने सिलाई कर देनी है। बहुत सिंपल है, इससे फिटिंग बहुत अच्छे से आती है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको अटैच कर लिया है और अभी आप देखो कितने अच्छे से इसकी फिटिंग आई है आपस में, कितने अच्छे से ये अटैच हुआ है, ये देखिए। और फिटिंग मतलब शोल्डर से ये गिरता बिल्कुल भी नहीं है, एकदम फिट बैठता है। तो बिल्कुल बहुत अच्छे से ये सिलाई हो गई है हमारी। तो शोल्डर हमारे यहाँ स्टिच हो गए हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब हम कर लेंगे स्लीव्स अटैच यहाँ पे और साथ में कर लेंगे फिटिंग की सिलाई। तो जो मैंने की कर लिया है यहाँ स्लीव भी अटैच कर ली है और फिटिंग की भी सिलाई कर दी है यहाँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे टाइट में रखी हैं स्लीव्स, अम्ब्रेला में नहीं बनाई है, टाइट फिटिंग में रखी हैं। जो मैंने साढ़े पाँच इंच पे मार्क किया था बस उसी पे मैंने बनाया है। तो आप चाहें तो अम्ब्रेला पे बनाना चाहें तो दस या फिर ग्यारह इंच चौड़ाई रख सकते हैं आगे से स्लीव्स की। तो चलिए अब मैं इसको ओपन करके देख लेती हूँ कि हमारी कुर्ती कैसे स्टिच हुई है। तो स्लीव्स हमारी बहुत अच्छे से अटैच हो गई हैं और साथ में फिटिंग भी बहुत अच्छे से आई है। बस इस तरह से कुर्ती बनी है और बहुत अच्छी फिटिंग आती है, आप ज़रूर इस तरह से ट्राई करना। तो अब नीचे की ओर हमने कुछ नहीं करना है, ये जो लाइनिंग का कपड़ा है इसको अंदर की ओर फोल्ड करके इस तरह से सिलाई कर देनी है और जो बाकी का ये है इसको भी हम फोल्ड करके पूरा तरपाई कर लेंगे। तो अंदर की ओर इस तरह से हमने लाइनिंग के कपड़े को भी जोड़ के रखना है और इसको पूरा तरपाई कर लेना है। तो चलिए ये मैं फिनिश कर लेती हूँ पहले।
तो हो गई है मेरी कुर्ती की पूरी stitching कंप्लीट। तो ये देखिए इस तरह से मैंने नेक पे पूरा इसको तरपाई किया है। तरपाई से ना कुर्ते की लुक और ज़्यादा सुंदर हो जाती है। आप सिलाई भी कर सकते हैं, तरपाई भी कर सकते हैं। तो नीचे की ओर देखिए अंदर लाइनिंग के कपड़े को मैंने इस तरह से फोल्ड किया है और साथ साथ में इस तरह से लाइनिंग के कपड़े को कुर्ती के साथ, मतलब जो मेन कपड़ा है उसके साथ मैंने पूरा फोल्ड कर लिया है। तो फाइनल लुक मेरी कुर्ती की इस तरह की है। आप देख सकते हैं बोट नेक कितनी अच्छे से बनी है, हमारी फिटिंग बहुत अच्छी आई। चलिए फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए friends bye bye, take care.